हिंदू धर्म में कृष्ण जन्माष्टमी का विशेष महत्व है। हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि के साथ रोहिणी नक्षत्र में भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था। इसीलिए श्री कृष्ण जन्माष्टमी का त्योहार भगवान कृष्ण के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन भगवान कृष्ण के बाल रूप को झूले में झुलाया जाता है। श्री कृष्ण जन्माष्टमी के छह दिन बाद लड्डू गोपाल की छठी मनाई जाती है। छठी के दिन लड्डू गोपाल की विधि पूर्वक पूजा की जाती है। उन्हें स्नान आदि करा के साफ वस्त्र पहनाए जाते हैं और उन्हें माखन मिश्री का भोग लगाया जाता है। इस दिन लड्डू गोपाल का नामकरण भी किया जाता है। कहते हैं श्री कृष्ण को कई नामों से जाना जाता है। ठाकुर जी, कान्हा जी, लड्डू गोपाल, नंद लाला, देवकी नंदन आदि कई नाम हैं। छठी के दिन इनमें से कोई एक नाम रखा जाता है और उन्हें उसी नाम से पुकारा जाता है। भगवान कृष्ण का नाम लड्डू गोपाल कैसे पड़ा, इसके पीछे एक कथा प्रचलित है। ब्रजभूमि में भगवान श्री कृष्ण के एक परम भक्त कुंभन दास थे। कुंभन दास का एक पुत्र था रघुनंदन। कुंभन दास हमेशा श्री कृष्ण की भक्ति में लीन रहते थे और भगवान की सेवा के चलते वे उन्हें छोड़कर कहीं नहीं जाते थे। एक बार उन्हें वृंदावन से भागवत का पाठ करने का न्योता आया। पहले तो कुंभन दास ने उन्हें मना कर दिया, फिर लोगों के बहुत ज्यादा जोर देने पर वे मान गए। उन्होंने सोचा कि भगवान की सेवा की तैयारी करके जाएंगे और रोजाना कथा करके वापस लौट आएंगे। कुंभन दास ने भोग की सारी तैयारी करके अपने बेटे रघुनंदन से कहा,
बेटा रघुनंदन, मैं ठाकुर जी के भोग की तैयारी करके भागवत कथा के पाठ के लिए जा रहा हूँ। तुम मेरे पीछे से ठाकुर जी को याद से प्रसाद का भोग लगा देना, भूल मत जाना। ठीक है पिताजी, आप निश्चिंत होकर जाओ, मैं याद से ठाकुर जी को भोग लगा दूंगा।
रघुनंदन ने भोजन की थाली ठाकुर जी के आगे रखी और उनसे भोग लगाने का आग्रह किया।
ठाकुर जी, ये रही आपकी भोजन की थाली। अब जल्दी जल्दी आप भोजन कर लो, फिर मैं भी खा लूंगा।
रघुनंदन के बाल मन में ये छवि थी कि ठाकुर जी अपने हाथों से भोजन करेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। बहुत देर तक इंतजार करने के बाद जब भोजन की थाली ऐसे ही रखी रही तो रघुनंदन जोर से रोने लगा और उसने ठाकुर जी को पुकारा।
ठाकुर जी, आओ और भोग लगाओ। मैं कब से भोजन की थाली लिए बैठा हूँ। देखो, मैं भी भूखा हूँ। जब तक आप नहीं खाओगे, मैं भी भोजन नहीं करूँगा।
बहुत देर तक रघुनंदन भूखा प्यासा ठाकुर जी की मूर्ति के पास ही बैठा रहा। रघुनंदन की करुण पुकार सुनकर ठाकुर जी को आना ही पड़ा और वे एक छोटे से बालक का रूप बनाकर भोजन करने बैठ गए। तब रघुनंदन ने भी खुशी खुशी भोजन किया। कुंभन दास ने घर आकर रघुनंदन से प्रसाद मांगा।
रघुनंदन, लाओ बेटा, ठाकुर जी के भोग में से बचा प्रसाद मुझे भी दो। पिताजी, प्रसाद तो सारा ठाकुर जी ने खा लिया। अच्छा अच्छा, चलो ये तो बहुत बढ़िया बात है।
कुंभन दास को लगा रघुनंदन को भूख लगी होगी तो वही सारा भोजन खा गया होगा, लेकिन अब तो ये रोज की कहानी हो गई थी। कुंभन दास लौटकर जब भी रघुनंदन से प्रसाद मांगते तो वो यही उत्तर देता। अब कुंभन दास को शक होने लगा तो उन्होंने एक दिन लड्डू बनाकर थाली में रखे और छुपकर देखने लगे कि रघुनंदन क्या करता है। लड्डू की थाली रघुनंदन ने ठाकुर जी के आगे रखी तो ठाकुर जी ने बालक का रूप धारण किया। कुंभन दास ये सब छुपकर देख रहा था। कुंभन दास भागते हुए आए और प्रभु के चरणों में गिरकर विनती करने लगे। उस समय लड्डू गोपाल के एक हाथ में लड्डू था और दूसरे हाथ का लड्डू उनके मुंह में जाने ही वाला था, लेकिन इतने में वे जड़ हो गए। उसके बाद से ही उनके इस रूप की पूजा की जाने लगी और उन्हें लड्डू गोपाल कहा जाने लगा। कहा जाता है कि भगवान कृष्ण की छठी के दिन इस कथा का पाठ करने से वे प्रसन्न होते हैं और भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। द्वापर युग में पृथ्वी पर राक्षसों के अत्याचार लगातार बढ़ने लगे। पृथ्वी गाय का रूप धर भगवान ब्रह्मा और विष्णु के पास गई। हे भगवान, धरती पर राक्षसों के अत्याचार बढ़ते ही जा रहे हैं, कुछ कीजिए प्रभु।
हे नारायण, अब आपको पृथ्वी की रक्षा के लिए धरती पर आठवें अवतार के रूप में अवतरित होने का समय आ गया है। ठीक है ब्रह्मदेव, मैं पृथ्वी का उद्धार करने के लिए मानव रूप में जन्म लूंगा।
भोजवंशी राजा उग्रसेन मथुरा के राजा थे। उनका पुत्र कंस बहुत ही अत्याचारी स्वभाव का था। कंस ने उग्रसेन को राजगद्दी से उतारकर कारागार में डाल दिया।
सैनिकों, पिताजी महाराज को काल कोठरी में डाल दो।
आज से मथुरा नगरी में कंस का राज चलेगा। <laughs> आज से महाराज उग्रसेन यहाँ बंदी बनकर रहेंगे और मथुरा नगरी पर मैं राज्य करूँगा। <laughs> आशीर्वाद दीजिए पिताजी महाराज। कंस, तू मेरा पुत्र है, ये सोचकर मुझे लज्जा आ रही है। देखना, एक दिन तेरे पाप का घड़ा अवश्य भरेगा।
कंस की छोटी बहन देवकी के विवाह की तैयारियाँ चल रही थीं। देवकी मथुरा के राजा उग्रसेन के छोटे भाई देवक की पुत्री थी। ये कंस की चचेरी बहन थी। अरे भैया कंस, आप आइए।
प्रिय बहना देवकी, कल तुम इस महल से विदा हो जाओगी। तुम्हारे बिना ये महल सूना हो जाएगा।
भैया कंस, आप मुझे बहुत याद आओगे। अगले दिन देवकी का विवाह वसुदेव नामक यदुवंशी सरदार से संपन्न हुआ।
महाराज वसुदेव, मैं अपनी बहन देवकी से बहुत स्नेह करता हूँ, इसलिए देवकी बहन को मैं स्वयं अपने रथ पर ससुराल विदा करके आऊँगा। ये तो हमारे लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है महाराज कंस।
कंस देवकी और वसुदेव को छोड़ने चल पड़ता है। देवकी के पिता देवक उसे बहुत सारा धन, धान्य, संपत्ति आदि देकर विदा करते हैं। कंस देवकी और वसुदेव के साथ वार्तालाप करते हुए अभी आधे रास्ते ही पहुँचा था कि रास्ते में एक आकाशवाणी होने लगी।
हे कंस, जिस देवकी को तू बड़े प्रेम से ले जा रहा है, उसी में तेरा काल बसता है। इसी के गर्भ से उत्पन्न आठवां पुत्र तेरा वध करेगा, तेरा वध करेगा। ये आकाशवाणी कैसी? नहीं, ये झूठ है। देवकी की कोख से जन्मा आठवां बालक मेरा वध करेगा? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। यदि ऐसा है तो मैं वसुदेव का ही वध कर देता हूँ। हाँ, यही ठीक रहेगा, फिर मुझे कोई डर नहीं।
नहीं भैया, इनका वध मत करो। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ। मेरा सुहाग मत उजाड़ो भैया कंस। मैं आपसे वादा करती हूँ, मेरे गर्भ से जो भी संतान पैदा होगी उसे मैं तुम्हें सौंप दूँगी, पर इन्हें मत मारो भैया।
ठीक है, मैं वसुदेव का वध नहीं करूँगा, पर तुम दोनों अब मथुरा के महल की काल कोठरी में बंदी बनकर रहोगे। कंस, देवकी तुम्हारी प्रिय बहन है, मुझे काल कोठरी में बंद कर दो, पर देवकी को छोड़ दो।
कंस ने वसुदेव और देवकी की एक बात न सुनी और वसुदेव और देवकी को कारागृह में डाल दिया।
देवकी वसुदेव दोनों बहुत ही दुखी और हताश हो रहे थे। स्वामी, मेरी वजह से आज आपको कारागृह में रहना पड़ रहा है। मैं ही आपके लिए दुख और विपदा का कारण बनी हूँ।
नहीं देवकी, नहीं, ऐसा मत कहो। मैं तुम्हें पत्नी रूप में पाकर बहुत प्रसन्न हूँ। हमें एक दिन कंस के पापों से मुक्ति ज़रूर मिलेगी।
पर स्वामी, भैया कंस मेरी कोख से जन्मे सभी बच्चों को मार देंगे। हम क्या करें? देवकी वसुदेव कारागृह में दुख भोग रहे थे। कंस देवकी और वसुदेव को धमकाता रहता था। वसुदेव देवकी के बच्चा पैदा होता और कंस कारागृह में आकर देवकी के हाथ से बच्चे को छीन लेता।
ला, ये पुत्र मुझे दे बहना।
भैया, मेरे पुत्र को मत मारो भैया, नहीं। स्वामी, हमारा पुत्र, मैं अपने सामने ही अपने सभी पुत्रों का वध होते कैसे देख पाऊँगी? देवकी बेहोश हो जाती है।
हे ईश्वर, कोई रास्ता दिखाओ। कंस के अत्याचारों से हमें कब मुक्ति मिलेगी प्रभु? देवकी, आँखें खोलो।
कंस बहुत ही क्रूर और अत्याचारी राजा था, जिससे प्रजा बहुत डरती थी। दुराचारी कंस ने वसुदेव देवकी के सातों बच्चों को जन्म लेते ही मार डाला। अब आठवां बच्चा होने वाला था।
देवकी के आठवें पुत्र के जन्म का समय निकट आ रहा है, इसलिए पहरा और भी बढ़ा दिया जाए। जो आज्ञा महाराज कंस।
देवकी वसुदेव के कारागृह में बंदी रहने की बात नंद गाँव में वसुदेव के मित्र नंद के कानों तक भी पहुँची।
दुराचारी महाराज कंस ने वसुदेव और देवकी को कारागृह में बंदी बना रखा है। देवकी के आठवें पुत्र के जन्म का समय निकट आ रहा है और इधर यशोदा को भी बच्चा होने वाला है। मुझे उनकी सहायता करनी होगी। आठवें बच्चे की रक्षा का उपाय सोचना होगा।
जिस समय वसुदेव देवकी को पुत्र पैदा हुआ, उसी समय संयोग से यशोदा के गर्भ से एक कन्या का जन्म हुआ, जो और कुछ नहीं, सिर्फ़ माया थी। भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को रोहिणी नक्षत्र में shri krishna का जन्म हुआ। उनके जन्म लेते ही जेल की कोठरी में प्रकाश फैल गया। वासुदेव के सामने शंख, चक्र, गदा एवं पद्मधारी चतुर्भुज भगवान ने अपना रूप प्रकट कर कहा,
वसुदेव, मैं बालक का रूप लेकर देवकी के गर्भ से जन्म ले चुका हूँ। मेरा ये अवतार कंस के संहार के लिए ही हुआ है। अब देर न करो, तुम मुझे तत्काल गोकुल में नंद के यहाँ पहुँचा दो और उनकी अभी अभी जन्मी कन्या को लाकर कंस को सौंप दो।
ये कहकर भगवान विष्णु अंतर्ध्यान हो गए। देखते ही देखते वसुदेव जी की हथकड़ियाँ अपने आप खुल गईं। कारागृह के द्वार अपने आप खुल गए। सभी पहरेदार सो गए। देवकी बेहोश अवस्था में थी। वसुदेव krishna को एक टोकरी में रखकर गोकुल को चल दिए। बारिश और तूफ़ान के बीच नन्हे krishna को उठाए वसुदेव चल रहे थे।
यमुना जी का जल स्तर तो बहुत ऊपर हो रहा है। कैसे जाऊँ अपने नन्हे बालक को लेकर? हे नारायण, सहायता कीजिए।
यमुना नदी shri krishna के चरणों को स्पर्श करना चाहती थी, इसलिए वो ऊपर हो गई। भगवान ने अपने पैर लटका दिए। चरण छूने के बाद यमुना घट गई। भगवान shri krishna की इस लीला को वसुदेव भली भांति देख रहे थे। वो यमुना पार कर गोकुल में नंद के यहाँ गए।
मैं इस बालक krishna को तुम्हें सौंप रहा हूँ। ये बड़ा होकर मथुरा वासियों को कंस के अत्याचारों से मुक्ति दिलाएगा। लाओ मित्र वसुदेव, यशोदा अभी गहरी नींद में है। मैं इस बालक को यशोदा की बगल में सुला देता हूँ।
नंद माया रूपी कन्या को वसुदेव के हाथों में दे देते हैं।
ये लो मित्र, इससे पहले कि कंस कारागृह में पहुँचे, तुम शीघ्र इस कन्या को लेकर वापस लौट जाओ। तुम धन्य हो मित्र, तुम धन्य हो।
वसुदेव वापस कारागृह में लौट आते हैं और उनके लौटते ही कारागृह के द्वार अपने आप बंद हो जाते हैं। वसुदेव जी के हाथों में हथकड़ियाँ पड़ जाती हैं।
हाँ, अरे ये तो बच्चे के रोने की आवाज़ है। महाराज कंस को सूचना देते हैं। देवकी, हमारे यहाँ आठवें पुत्र ने नहीं, पुत्री ने जन्म लिया है। क्या? अब ये तो पुत्री का जन्म हुआ है।
पहरेदार कंस के पास जाते हैं।
महाराज की जय हो। देवकी ने पुत्र को नहीं, पुत्री को जन्म दिया है। क्या ऐसा कैसे हो सकता है? कोई बात नहीं, शायद मेरे प्रकोप से भगवान भी डर गए। <laughs> और पुत्र की जगह पुत्री का जन्म हो गया। <laughs> ये तो विधि का विधान बदल गया। पर मुझे सावधान रहना होगा। मैं इस कन्या का भी वध कर दूँगा।
भैया इसे छोड़ दो, ये तो कन्या है। आपको तो मेरे आठवें पुत्र से कष्ट था। कंस ने देवकी की एक न सुनी और कन्या को देवकी की गोद से छीन लिया।
कंस ने जैसे ही कन्या को पत्थर पर पटक कर मारना चाहा, वैसे ही कन्या कंस के हाथों से छूटकर आकाश में उड़ गई और कन्या ने देवी का रूप धारण कर लिया। हे कंस, तुझे मुझे मारकर कोई लाभ नहीं मिलेगा। तुझे मारने वाला तो कब का पैदा हो चुका है और गोकुल पहुंच गया है। ये कहकर देवी अंतर्ध्यान हो गई। कंस ये दृश्य देखकर गुस्से से छटपटाने लगा और गुस्से में अपने महल में आ गया। कंस ने श्री कृष्ण को मारने के लिए अनेक दैत्य भेजे। श्री कृष्ण ने अपनी अलौकिक माया से सारे दैत्यों को मार डाला। बड़े होने पर कृष्ण ने कंस को मारकर उग्रसेन को राजगद्दी पर बिठाया। उस दिन से श्री कृष्ण के जन्म महोत्सव को सारे देश में बड़े हर्षोल्लास से जन्माष्टमी के रूप में मनाया जाता है। भगवान कृष्ण की नगरी मथुरा में इस त्योहार की विशेष धूम रहती है और इसी के साथ पूरे ब्रज क्षेत्र में जन्माष्टमी का त्योहार धूमधाम से मनाया जाता है।